योजनाओं से क्या मिलेगा किसान को MSP दो पहला इनका जो अध्यादेश है उसके अंदर क्या होगा इन्होंने खुली छूट दे दी किसको दे दी व्यापारी को छोटे को बाहर की कमपनी को या अंदर की कमपनी को उससे सिर्फ निजी करन को बढ़ावा मिलेगा इस टीनों एक्ट में अगर एक चोथी लाइन सरकार लिख देती कि किसान का MSP से नीचे एक दाना भी नहीं खरीदा जाएगा तो हमें कोई आपती नहीं थी लेकिन MSP सबत को इन्होंने छुआ ही नहीं जैसे सबसीडिज दे रही है सरकार हमें सबसीडिज नहीं चाहिए हमें फसल का रेठ कर से आमें कर्ज की बात करें अइगी होड़े देगे पुरा दीने का युद लड़ रहे है बॉर्डर पर सारी मीडिया वहां से थोड़ी फुरसत मिली ओ स्पिटल जिस अमित्हा चन थे नानावटी उधर जा खड़े हुए उधर से ये विकास दुब्बे पर आ गए विकास दुब्बे से ये वापस फिर इसमें सचिन पाइलेट के बहाँ चलेगा किसान की देश के अंदरूनी आलात इतने खराब हो रहे हैं साथ अब आर पार के बगर कोई समाधान नहीं है सरकार ऐसे नहीं चेते मैं दावा करता हूँ इस पर देश के जितने भी विद्वान हैं पड़े लिखे या किसान आप एक बार अंदाचा लगा के देख लो 2014 में चना, सरसों, धान, कफास, मूं, मोट, गुआर का क्या रेट था और आज क्या है कम से कदम कम दो कदम तो चलके दिखलाते दो कदम तो बलके लागत किसान की डबल हो गई है और आमदनी वहीं की वहीं खड़ी है जब आज बेचारा भी जबी आर का किसान अपने यहां कुछभ चाट सत्रह कुछ वे आस पास इसका मक्का का A M-S B रखा हुआ है वहां पर शहसू साथ सो से उपर नहीं विका है जब आप तसली करके देख लो दान वहाँ पर 1200 से उपर नहीं भी काया आप तसली करके देख लो One Nation One Market मैं मेरे तोसाम का पांच किलो मेटर है मैं मेरे One Nation One Market का मैं क्या रूँगा क्या मैं आज तक मेरे टिस्टिक भिवानी के एक दाना ने लेके गया हूँ किसी चीज का One Nation One Market मैं करना टक कैसे लेके जाँगा मैं एदराबाद कैसे लेके जाँगा मैं पटना कैसे लेके जाँगा जिसका किराह इतना पड़ा नूंतम समर्थन मुल्य सवद को छुआ ही नहीं तो इसका मतलब किसान की बरबादी के सिवाए इन अध्यादेसों में कुछ भी नहीं है बड़ी मुश्किल से ये देश खड़ा हुआ था, ये डाचा खड़ा हुआ था, मंडियों का डाचा आज देश में कितने करोड़ों आदमी हैं जो मंडियों में रोज़गार कर रहे हैं, कितना किसान का पैसा लग करके कितने बड़े-बड़े सैड खड़े हुए थे, ये उसको दवस्त कर देंगे सरकार को जरुरूरता है, ऐसे ऐसे कुकरमों को सुधारे, जबके ये रोज एक थेला बरके चले आते हैं, अब तो डर लंगले हैं लगाया देश की जनता को, कई बात रूप मिसमी में से कोई नेता मंतरी ना निकला और आते ही कोई योजना लंस ना कर दे, हम सरफ चीन और पाकिस्तान की लडाई नहीं, अगर अंदर से देश तूट गया, तो पाकिस्तान जरुचीन, हमें तो घुलाम रहना है, उनके हैं, फिर वो कर लेंगे, फरक क्या पड़ेगा, अंदर से मजबूत करो देश को, और किसान के बगार मजबूत कोई नहीं कर सकता, कोई नहीं क हमारा देश कर्षी परधान देश है और इसको उद्धोग परधान देश बनाने की कवायद चली हुई है डगनुटियों का प्रेस्रो या किसी बड़े-बड़े अमबाणी अधाणियों का प्रेस्रो बेचा जा रहा है किसान को आज भी किसान को नहीं जागी तो वावी पीडिया दिक्का रेंगी